नमस्कार, मैं हूं अभिषेक त्यागी। इंडिया वर्सेज बांग्लादेश की टेस्ट सीरीज खत्म हो गई है। 2-0 से भारत ने बांग्लादेश को धो डाला है, बांग्लादेश को उसकी औकात बता दी है। लेकिन अब बात है तीन टी-20 की। तीन टी-20 मुकाबले खेले जाएंगे और हर कोई इसका इंतजार भी कर रहा है। स्क्वाड का अनाउंसमेंट हो चुका है, लेकिन एक बहुत बड़ा अपडेट आ रहा है। अपडेट यह है कि इंडिया वर्सेज बांग्लादेश की जो स्क्वाड है उसमें ओपनर को लेकर जो जद्दोजहद चल रही है उसको लेकर गौतम गंभीर का बड़ा प्लान है। बांग्लादेश के खिलाफ टी-20 में टीम इंडिया की ओपनिंग जोड़ी बदलने वाली है और जाहिर तौर पर इस पर कुछ फैंस का सवाल भी है। कुछ फैंस ये कह रहे हैं कि भाई साहब गंभीर ऐसा क्यों कर रहे हो, आखिर एक खिलाड़ी के करियर को बर्बाद करने का ये फैसला क्यों किया जा रहा है, आखिर गौतम गंभीर ओपनर को ओपनर क्यों नहीं बना रहे हैं, मध्यम क्रम के बल्लेबाज को ओपनर क्यों बनाया जा रहा है। इस तरीके के सवाल खड़े हो रहे हैं, उस पर डिस्कस करेंगे। सबसे पहले आप लोगों को स्क्वाड दिखा देते हैं, उसके बाद में गंभीर का क्या प्लान है ये बताएंगे। टीम इंडिया की जो स्क्वाड अभिषेक, वो suryakumar yadav कैप्टन है, abhishek sharma, sanju samson, rinku singh, hardik pandya, Riyan Parag, Nitish Kumar Reddy, Shivam Dube, Washington Sundar, Ravi Bishnoi, Varun Chakravarthy जिनकी वापसी बहुत लंबे वक्त बाद हुई है, Jitesh Sharma wicket keeper, Arshdeep Singh, Harshit Rana, Mayank Yadav जिनको इनाम मिला है आईपीएल का।
हम्म जी। हम्म
तो जाहिर तौर पर यह स्क्वाड है। अब इस स्क्वाड में अगर देखा जाए, क्योंकि सवाल ओपनर का है, ओपनिंग को लेकर जो जद्दोजहद चल रही है पिछले कुछ वक्त से, उस ओपनिंग को लेकर सवाल यह है कि आखिर गौतम गंभीर ये प्लान क्यों बना रहे हैं।
हम्म
अब यहां पर अभिषेक अगर इस स्क्वाड को देखें तो suryakumar yadav, abhishek sharma यहां पर ओपनर हमें नजर आ रहे हैं।
हम्म जी।
उसके बाद में अगर हम पूरी स्क्वाड को देख लें तो यहां पर अगर बस केवल जितेश शर्मा को छोड़ दें तो मुझे कोई दूसरा ओपनर नजर नहीं आ रहा है।
हम्म हम्म हम्म
आ, लेकिन क्योंकि sanju samson विकेट कीपर के तौर पर प्रमुख हैं, तो ऐसे में sanju samson को मौका मिलेगा विकेट कीपर के तौर पर।
देख हम्म
अब यहां पर जो अपडेट आ रहा है अभिषेक, वो ये है कि abhishek sharma के साथ sanju samson को ओपनर बनाया जा सकता है।
हम्म
अब जैसे ये खबर सामने आई, एक सवाल है, सवाल ये खड़ा किया जा रहा है कि आखिर team india sanju samson के करियर को क्यों बर्बाद कर रही है, team india ओपनर को, प्रॉपर ओपनर को क्यों नहीं चुनती है?
हम्म
आप abhishek sharma के साथ RuturajGaikwad को क्यों नहीं चुनते? आप abhishek sharma के साथ IshanKishan को क्यों नहीं चुनते?
हम्म
आप abhishek sharma के साथ यशस्वी जायसवाल को क्यों नहीं चुनते हैं? आप क्यों एक मध्यम क्रम के बल्लेबाज को ओपनर बनाना चाहते हैं? कुछ फैंस का तो यह भी कहना है कि sanju samson के करियर को तो बर्बाद बीसीसीआई कर रही है। sanju samson तो मध्यम क्रम में खिलाओ बढ़िया खेलेंगे, आप उनको ओपनर बना देते हो, ओपनर के तौर पर वो खेलते नहीं है, ना घरेलू क्रिकेट में खेलते हैं ना आईपीएल में खेलते हैं, तो इसलिए sanju samson फेल हो जाते हैं।
हम्म हम्म ये जो स्क्वाड बीसीसीआई का है बांग्लादेश के खिलाफ टी-20 सीरीज के लिए, ये वाकई थोड़ा सा ये समझ से परे है, क्योंकि इसमें एक दो ओपनर मिसिंग आपको दिखाई देगा।
हम्म बिल्कुल बिल्कुल।
मिस आ, मैं देख रहा हूं अगर हर जगह आप गायकवाड़ को मौका दे रहे हैं, कप्तान बना रहे हैं घरेलू क्रिकेट में, एशियन गेम्स में, तो यहां ऋतुराज गायकवाड़ क्यों नहीं है?
हम्म
अगर यहां आपको लग रहा है गायकवाड़ को आप नहीं ला सकते, IshanKishan यहां क्यों नहीं है, तो ये कौन सा प्रयोग बीसीसीआई करना चाह रही है?
हम्म तीन तीन स्पिनर ले लिए, तीन तीन स्पिनर ले लिए, तीन तीन ऑलराउंडर ले लिए, ओपनर केवल एक।
हम्म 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 वही समझ, यहां abhishek sharma, अगर डायरेक्ट नजर जाएगी एक ओपनर आपको दिखेगा abhishek sharma, दूसरे तो फिर वो कहते काम चलाओ ओपनर, टेम्पोरेरी ओपनर आपके पास सूर्या का इस्तेमाल कर सकते हैं या संजू का इस्तेमाल कर सकते हैं, या फिर जितेश करते तो ये प्रयोग होगा, ये माना जाएगा आप एक प्रयोग कर रहे हैं।
हाँ बस बस, हाँ संजू ओपनर नहीं है ना, वही तो अभिषेक बात, हाँ प्रयोग है बिल्कुल।
तो ये प्रयोग क्यों कर रहे हैं? अगर बांग्लादेश से आप टी-20 सीरीज खेल रहे हैं तो कुछ ऐसा करिए जो आगे चल के आपको फायदा दे।
हम्म
वो क्या फायदा दे सकता है? यहां आप कर सकते थे ईशान या गायकवाड़ को चांस दे सकते थे, बतौर ओपनर उनका यहाँ टेस्ट, टेस्टिंग हो जाता है, एक आप चेकअप कर लेते हैं आप कैसे कैसा सक्सेसफुल हो रहा है नहीं हो रहा है।
बिल्कुल। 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 हम्म
अब यहां ये कैसी चेकअप ये लोग करना चाह रहे हैं, suryakumar yadav से ओपन करा के या संजू से ओपन करा के? अगर संजू से ओपन कराते हैं बात वही फिर हो जाएगी, sanju samson ओपनिंग करते नहीं है, तो वाकई संजू का क्रिकेट क्या करियर बर्बाद किया जा रहा है?
हम्म यही तो बात है, सवाल यही खड़े किए जा रहे हैं। sanju samson मध्यम क्रम के बल्लेबाज थे, आप उनको ज्यादा से ज्यादा ऊपर खिलाना चाहते हैं, नंबर तीन पर खिला लीजिए।
जी। हम्म हम्म
आप वो ओपनर नहीं है, sanju samson ओपनर नहीं है, आप उनको ओपनर के तौर पर खिलाओगे फेल हो जाएंगे, क्योंकि वो नई गेंद से उतना नहीं खेलते हैं, वो मध्यम क्रम में खेलते हैं।
बिल्कुल
आ, तो यहां पर सवाल है sanju samson को लेकर। अब यहां पर यह सवाल खड़ा किया जा रहा है कि भाई साहब आप IshanKishan को जब मौका था, ये इतनी अच्छी मौका था, सीरीज में मौका था, आप जितेश की जगह IshanKishan को मौका देते, ऋषभ पंत भी यहां पर नहीं थे, आपको लेफ्ट,
जी, अब जिस तरीके से यहां जितेश को ऐड किया गया है, ईशान को यहां भी दरकिनार किया गया, इससे साफ साफ अब जाहिर होता है कि जानबूझकर IshanKishan को नजरअंदाज किया जा रहा है और कोई लॉजिक नहीं है, ना कोई, ना कोई आंकड़ा, ना कोई उनका फॉर्म, किसी भी तरीके से आप यहां ईशान को इस स्क्वाड से बाहर नहीं कर सकते थे।
हाँ बिल्कुल अभिषेक सही बात है, ये जानबूझ करके, बिल्कुल सही बात, बिल्कुल।
क्या ईशान से बेहतर इस वक्त जितेश क्या करे?
नहीं,
ईशान से बेहतर और किसी खिलाड़ी जो आप टॉप में देख रहे हैं, जबरदस्ती एक नया ओपनिंग जोड़ी abhishek sharma को देने की कोशिश हो रही है, क्या इसकी आवश्यकता थी?
हम्म हम्म नहीं, बिल्कुल मैं आपकी बात से सहमत हूं। मेरा मानना है कि अगर आपको विकेट कीपर के तौर पर भी खिलाना था तो IshanKishan को स्क्वाड में रखना चाहिए था, कम से कम उनकी वापसी तो होती।
बिल्कुल,
तो यहां पर जो जिस तरीके से ओपनर के तौर पर, हालांकि संजू सैमसन,
एटलीस्ट वो, वो जो खिलाड़ी है वापस से खेलना शुरू कर दिया, डोमेस्टिक खेल रहा है, सेंचुरी जरा अच्छा क्रिकेट खेल रहा है।
हम्म हम्म हम्म
भाई थोड़ा बहुत हर कोई, थोड़ी सी गलती हर किसी से होती है, हर किसी की गलती माफ भी की जाती है, इस तरीके से नहीं लिया जाता कि उसका करियर ही बर्बाद कर दिया जाए, उसको एक चांस दोबारा ना दिया जाए।
बिल्कुल सही बात है।
तो ये मुझे लग रहा है अब ज्यादती हो रही है।
नहीं, यहां तो मौका था, यहां तो बिल्कुल पूरा मौका था, IshanKishan को मौका मिलना चाहिए था, गायकवाड़ को मौका देते भैया, चलो ईशान को नहीं देना तो गायकवाड़, मतलब ओपनर के तौर पर आप एक खिलाड़ी को चुन रहे हो, यह बीसीसीआई के सेलेक्टर्स के ऊपर सवाल है, वास्तव में बहुत बड़े सवाल हैं।
बिल्कुल यहां दिया जा सकता था मौका।
और सवाल इसलिए भी है कि sanju samson को आप बोल देते हो कि sanju samson team india में आके परफॉर्म नहीं कर रहे। अरे परफॉर्म तो तभी करेंगे जब आप उनको उनके नंबर पर खिलाओगे, उनके नंबर पर आप खिला नहीं रहे हो, ओपनर के तौर पर उतार देते हो। पहली गेंद आती है स्विंग करती हुई, अब स्विंग को वो इतना बेहतर खेल नहीं पाते शुरुआत में क्योंकि ओपनर नहीं है, तो जाहिर तौर पर आउट होंगे, परेशान होंगे। तो ऐसे में
ये, ये यही यही हैरान करने वाली बात है ना, एक ओपनर से आप क्या यहाँ पे क्यों कर रहे हो, क्या एक्सपेरिमेंट आप कर लोगे, किस चीज की तलाश यहाँ सेलेक्टर्स कर रहे हैं, आखिर ऐसा ऐसा स्क्वाड उन्होंने क्यों चुना होगा?
मैं मैं तो ये मानता हूं कि यहां पर गलती मैं suryakumar yadav कप्तान की मानता हूं।
हम्म
कप्तान को अपनी टीम बनानी चाहिए।
हम्म
suryakumar yadav आने वाले टी-20 विश्व कप तक खेलेंगे, टी-20 विश्व कप में कप्तानी उनके पास होगी।
नहीं, जब ज, हम्म
suryakumar yadav के पास पूरा हक है कि वो अपनी टी-20 की टीम तैयार करें।
हम्म हम्म जब नहीं, जब स्क्वाड की घोषणा होती है सेलेक्टर्स जाहिर सी बात है कप्तान से बात करते हैं, पूछते हैं, तो उसमें सूर्या से भी पूछा होगा।
पूछते हैं, बिल्कुल बिल्कुल।
सूर्या को एटलीस्ट अगर मान लीजिए ये सेलेक्टर्स की ये चॉइस थी, ये स्क्वाड, सूर्या एटलीस्ट डिमांड तो रखते कि मुझे एक दो प्रॉपर ओपनर चाहिए।
हम्म और भी कुछ नहीं है तो वेंकटेश अय्यर को ले लेते भाई।
हम्म हम्म
वेंकटेश अय्यर केकेआर में ओपनिंग करते हैं, बढ़िया बल्लेबाज हैं।
वेंकटेश अय्यर को भी आप ले सकते थे।
आप वेंकटेश अय्यर को ओपनिंग कर लेते हैं और अच्छी फॉर्म में भी रहे हैं।
तो आप नीतीश रेड्डी इसमें आ जाते हैं, जितेश शर्मा आ जाते हैं, लेकिन गायकवाड़ नहीं है, वेंकटेश नहीं है, ईशान किशन नहीं है।
हाँ, वरुण चक्रवर्ती को मौका दे रहे हैं आप, जितेश शर्मा को मौका दे रहे हैं, शिवम दुबे को मौका दे रहे हैं, भैया सबको मौका दे रहे हैं, लेकिन आप मौका नहीं दे रहे हैं ओपनर को। आप IshanKishan को इग्नोर कर देते हैं, आप गायकवाड़ जैसे बल्लेबाज को इग्नोर कर देते हैं। पता नहीं किस तरीके की टीम टी-20 में बनाना चाहते हैं सेलेक्टर्स, हमें तो इस बात का अभी तक आ, समझ में बात आ नहीं रही है। अरे एक ओपनर के तौर पर आप कैसे टीम को चलाएंगे? आप कम से कम, जैसे अब आ, हम अभी चर्चा कर रहे थे कि team india टेस्ट में जाती है, वहां पर प्रॉपर दो ओपनर लेके जाती है, अभी बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी में जाएगी तीन ओपनर को लेके जाएगी, तो आपके पास टी-20 में भी तो होने चाहिए ना, आपके पास दो ओपनर तो प्रॉपर होने चाहिए।
पता नहीं इतनी अस्थिरता व्हाइट बॉल क्रिकेट में क्यों आ गई है जब से विराट कैप्टनसी छोड़े। आप काउंट कर लीजिए कितने कप्तान team india के बदल गए, ओडीआई टी-20 की बात करें, पता नहीं यह अस्थिरता क्यों आ गई है टीम में। ये होना चाहिए, आप किसी एक पे भरोसा जताइए, वो कंटिन्यू आपकी टीम की कप्तानी करे, वो उस पर। अब ये पाकिस्तान में ऐसा हम देखते हैं, एक दो सीरीज फेल हो गए, ना चले, कप्तान बदल दिए, कोच बदल दिए, तो एटलीस्ट भारतीय टीम बीसीसीआई ये काम ना करे।
हम्म। देखिए बिल्कुल, तो आपका इस खबर पर क्या कहना है? क्या आपको लगता है कि ये ओपनिंग जोड़ी ठीक है? क्या आपको लगता है कि sanju samson से ओपनिंग करवाना ठीक है, या फिर वास्तव में IshanKishan और गायकवाड़ होने चाहिए थे? बीसीसीआई के सिलेक्शन को आप किस तरीके से देखते हैं, कमेंट करके बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर जरूर करिएगा, क्योंकि इस तरीके की आवाज लगातार हम खिलाड़ियों के लिए उठाते रहेंगे। Thank you very much.